कल्यान डॉम्बिली के जाने माने व्यावसाई डॉक्टर सुनिल गन्पत खरडिकर सर को हाल ही में लोकमत के कल्यान डॉम्बिली गौरो पुरसकार से सन्मानित किया गया है लोकप्रिय दैनिक लोकमत की और से राजभवन में गौरो सोहला का आयोजन किया गया था इस अवसर पर कल्यान डोंबिली नगर निगम के कई गर्मानिय व्यक्टिव पसीत है साती में कल्यान डोंबिली में पिछले 18 से 20 वर्सों से समाजिक शेत्र में कार्यरत प्रसिद्ध डॉक्टर सुरिल गनपत खर्डिकर का स्वागत महराष्टर के राजपाल माननिय भगत्सियां कोश्वारी द्वरा किया गया लोकमत कल्यान डोंबिली कौरो पुरसकार से उन्हें समानित किया गया विशेशातिती के रूप में कल्यान डोंबिली मगर निगम के कमिशनर डॉक्टर विजय सुर्याउन शी जाने माने अभिने त्रिय इश्वर्या नारकर मौजुद थे कल्यान डोंबिली के लिए घोशना की गई है लोकमत द्वारा की सामाजिक और सांस्कृतिक विकास के लिए ऐसे मंच प्रदान करने की उद्दिश से एक अलग दैनिक पूरक शुरू करने का लोकमत का इरादा है लोकमत दैनिक ने डॉक्टर सुनिल गनपत खरडीकर को उनके अब तक के लिए सामाजिक कारियों के लिए सनमानीत करते हुए ये पुरसकार प्रदान किया है लोकमत संग्रा का मकसद समाज के लिए संगर्शक कर रहा है लोगों को अर्दिक समर्थन देना है समाज में काम करते हुए इस बात से मैं वाकिप हूँ की मुझे समाज को कुछ देना है और इसलिए में हमाज समाज के लिए काम करता हूँ ऐसा सुनिल गनपत खरडी कर जी ने एमेच मराठी से बात करती हुए कहा संदेश दाबने एमेच मराठी मुंबई